यहां पर दूहा कतर में जो दुकान वाले हैं वो लोग जो समान मंगा के रखते हैं वो ही ओनलाइन डिलिवरी करते हैं तो मैं इंटरनेट पर चेक किया गूगल पर तो फिर वहाँ पर मिला हूं को देखते मुबाईल केमरा लेज और मैं उसको ओडर किया हूं लेकिन अब पता ने कैसा है कैसा नहीं है आने के बात में चलेगा तो आप लोग को पता दो कि मैं दोहा कतर में हूं और दोफर के बज़ रहे हैं एक तो कल के वीडियो में आप लोगो ने देखा था कि बाए गया था मुबाईल केमरा लेंज के लिए कई दुगान पर गया था तो नहीं मिला तो मैं रूम पर चला आया उसके बाद ऑन-लाइन चेक किया तो ऑन-लाइन भी नहीं मिला आए बड़ा मुश्किल है इजर दोहा कतर में ऑन-लाइन तो नहीं चला है बाकि अधर अधर हो गया उन-लाइन चलता है हां पर भी आज चल ला लेकिन उसमें दिक्कत यह कि बहुत ज्यादा पैसा आफोड कर रहा है तो नहीं ले सकते और यह माजून का जो दोहा कतर में कोस्ट बहुत ज्यादा है तो मैं क्या किया कि यहां पर जो दुगान है जैसे कोई समान लोग भी अपना डिलिवरी करते हैं तो मैं उस दुकान पर कई दुकान पर चेक किया उसके बाद ऐनली एक दुकान पर मिला लेकिन जो चाहिए वो नहीं मिला और जो लेंस मिला है तो आने के बाद फिर मैं चेक करता हूँ कि मेरे फीछे का जो आइड एंगल है कि इतना आ र वीडियो में बने रहा हुआ है और बाहर में है आकी धूप हुआ है तो देखता हूं कहां है भाई खुटन नहीं तो फाइनली घाइद इंस आ गया है और कस्यों इंक नुबला बेस्टणоме भाई युद्ध तो चला है और क्ली माई क्रोव लिंड्स आ गया वाईड का और मैं केम्रे देखता हूं अभी इन की विदाउट camera lens है और मैं लेंज लगा के देखता हूं कि मेरा कितना यह wide angle आता है तो चली लगाते हैं और आप देख रहा है कि यह बिना camera lens लगाए इसतना कितना वाइड एंगल आ रहा है तो हमारे इस वीडियो में बने रही है तो फ्रेंड यह रहा वाइड एंगल लेंस आप देख सकते हैं और इसका ब्रेंडिंग है मुझ मैं देख सकते हैं तो यह हमको टॉंटीनां डियल का बड़ा तो इंडिया का 300 रूपय हुए है उसका इत देखा देता है जो आप इसको आपकिट में भी आजाएगा तो पर यह कबर दी आ हुआ है और यह दूसरा थे थोड़ा बड़ा है और यह वाइड एंगल है चोटा है जोटा हम लगाता है वाइड एंगल की हमको जरूरत थी तो मैं देखता हूं कर रहा है तो लगाते हैं से और इसके अंदर और क्या है कि अदर यह जोता पांक्ट वह आप मार्ट के लिए लिए लिके जा सकते हैं यह गाटे हैं लिंस को और देखते हैं कि हमारा इंगल लिंस आता है तो ग्राइज यह रहा वाइड एंगल लगाने के बाद लिंस और इसका क्वालिटी अपलुप देख सकते हैं कि किस तरह से आ रहा है यह पीछे का कुछ भी भी नहीं देख रहा था लेकिन अभी फिलहाल यह पीछे कर भी दिख रहा है और सभी कैसा क्वाल्टी थोड़ा सा अब लुब देख सकते हैं तो घरा कुछ वाइड एंगल लेंस जो की सही है और यह काम चल जाएगा इसका हो जाएगा पहले क्या था क यह वाइड एंगर लेंस नहीं था तो कुछ भी वीव नहीं देखता था सिर्फ मेरा इस आता था लेकिन आभी जो पीछे का आप देख सकते हैं कि फोड़ा सा इंप्रूव हुआ है आप लोग को कैसा लगा तो नेस्ट वीडियो में मैं आपको बाहर जा करके दिखाऊंगा क कि बाहर कभी जो पीछे का वाइड नहीं कितना आता है और यह चोटा सा वीडियो आप लोग को कैसा लगा तो यह रहा चोटा सा केमरा लेंस का रिव्यू आप लोग देख सकते हैं और तो हर लोग आईजात का यह ब्लोग कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो कमेंट करें दोस्तों का शेयर करें चैनल पर पहली बार हों तो सब्सक्राइब जिरू कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके आल करने ताकि यह आने वाला वीडियो का नुट्रिक्सन आपको मिलता रहे और हमारे चैनल को ऐसे ही सपोट करते रहें तो मिलता है किसी नए ब्लोग में तो कर दोस्तों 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 झाल झाल